नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top, मैं हूं आदेशपुरी। 24 अगस्त से बिहार में एक बड़ी शिक्षक बहाली के लिए परीक्षा होने वाली है। एक लाख सत्तर हज़ार चार सौ इकसठ पद हैं और अभी तक देखा जाए तो लगभग आठ लाख से अधिक फॉर्म डाले जा चुके हैं और इसको लेकर जो है आयोग ने परीक्षा कराने को लेकर आयोग ने तैयारियां शुरू कर दी है। हिंदुस्तान पेपर मुजफ्फरपुर के हवाले से ये खबर है कि किन किन जिलों में कितना कितना व्यक्तियों का, अभ्यर्थियों का सेंटर हो सकता है। आपको बता दें कि सबसे अधिक जो है वो पटना में रहेगा, इसके बाद मुजफ्फरपुर और गया में सेंटर रहेगा। और सबसे बड़ी बात देखिए कि इस परीक्षा में प्राइवेट कॉलेजों को शामिल नहीं किया जाएगा, यानी कि प्राइवेट कॉलेज में सेंटर देने की मनाही की गई है। जो खबर दिया गया है समाचार पत्र में, उसमें कहा गया है कि BPSC शिक्षक नियुक्ति परीक्षा में पटना के बाद मुजफ्फरपुर और गया में सर्वाधिक अभ्यर्थी शामिल होंगे। आयोग ने परीक्षार्थियों की संख्या के आधार पर डीएम को केंद्र चयन का निर्देश दिया है। पटना में हर पाली में साठ हजार तो मुजफ्फरपुर और गया में बत्तीस बत्तीस हजार अभ्यर्थी रहेंगे। आयोग ने प्राइवेट कॉलेज में केंद्र नहीं बनाने का निर्देश दिया है। परीक्षा 24 अगस्त से शुरू होगी। इस बार केंद्रों को ए, बी, सी, डी में ग्रेडिंग कर भेजने का निर्देश है। आयोग के निर्देशानुसार 24, 25, 26 और 27 अगस्त को परीक्षा होगी। हर दिन हर पाली में 6 लाख से अधिक अभ्यर्थियों के शामिल होने की संभावना है। आपको बता दें कि आयोग ने परीक्षा के लिए सरकारी और प्रतिष्ठित निजी क्षेत्र के संस्थानों के चयन का निर्देश दिया है। चारदीवारी, बिजली, पानी, शौचालय, बेंच डेस्क के आधार पर तीन वर्गों में केंद्र को बांटकर सूची भेजी जाएगी। इसमें एक्सीलेंट को ए, वेरी गुड को बी और गुड को सी कैटेगरी दिया जाएगा। आपको बताते चलें कि किन किन शहरों में कितने कितने परीक्षार्थी होंगे। पटना में साठ हज़ार, भोजपुर में अट्ठाईस हज़ार, अररिया में बारह हज़ार, औरंगाबाद में अठारह हज़ार, बेगूसराय में सत्रह हज़ार, मधेपुरा में आठ हज़ार, मुजफ्फरपुर में बत्तीस हज़ार, गया में बत्तीस हज़ार, पूर्वी चंपारण में पच्चीस हज़ार, नालंदा में पच्चीस हज़ार, मधुबनी में बीस हज़ार, पश्चिम चंपारण में इक्कीस हज़ार, वैशाली में सोलह हज़ार, समस्तीपुर में चौबीस हज़ार और सीतामढ़ी में ग्यारह हज़ार। ये जो है ये समाचार पत्र के हवाले से ये सूचना दिया गया है और इसमें कहा गया है कि जो प्रतिष्ठित और अच्छे प्राइवेट इंस्टीट्यूट हों उन्हीं में सेंटर दिया जाए और वहाँ पर सुनिश्चित कर लिया जाए कि जो संसाधन मूलभूत आवश्यकताएं होती हैं वो वहाँ पर रहे। तो आपको बता दें कि 22 जुलाई तक फॉर्म भरने का अंतिम तिथि है BPSC के द्वारा शिक्षक भर्ती में, और 24 तारीख 24 अगस्त से परीक्षा का शुरुआत होगा। और आपको बता दें कि शिक्षा विभाग के द्वारा पत्र जारी कर राज्य के हर एक विश्वविद्यालय, कॉलेजों और स्कूलों को ये बता दिया गया है कि आप 24 से लेकर 27 तक किसी भी अपने परीक्षा का आयोजन न करें, क्योंकि इस दौरान एक बहुत ही महत्वपूर्ण परीक्षा होने वाली है जिसमें लाखों लाख कैंडिडेट भाग लेने वाले हैं, तो आपका संस्थान जो है वो परीक्षा केंद्र बन सकता है। तो बता दें आपको कि अभी तक 8 लाख से अधिक फॉर्म फिलअप हो चुके हैं। संभावनाएं जताई जा रही है कि अगर 22 तारीख तक यही रफ्तार रहा तो 10 लाख या उससे अधिक कैंडिडेट हो सकते हैं और एक बहुत बड़ी चुनौती होगी BPSC के सामने परीक्षा को अच्छे तरीके से और साफ सुथरे तरीके से पूरा करवाना, और इसके लिए सारे प्रयास किए जा रहे हैं। सभी जिलाधिकारियों को पत्र लिखा जा रहा है और उन्हें निर्देशित किया जा रहा है कि क्या-क्या कार्य करने हैं और क्या-क्या कार्य नहीं करने हैं। और इस बार सेंटर को चार-चार कैटेगरी में बांटा जा रहा है और इन कैटेगरी के हिसाब से सबका जो है वो ध्यान दिया जाएगा और परीक्षा सही से बिना किसी गड़बड़ी के संपन्न हो जाए, इसके लिए सारे प्रयास किए जा रहे हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The Bihar Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।